CAPF assistant commandant exam के अंदर आपकी सिर्फ 25 marks की English Grammar आती है, लेकिन आज के इस कट थ्रोट कंपटीशन के अंदर वो 25 marks बहुत इंपॉर्टेंट है। इस वीडियो के अंदर मैं आपको सोर्स बताऊंगा, क्या सोर्स फॉलो करना है English Grammar के लिए और प्रैक्टिस सेट कहाँ से लगा सकते हो। दो ये इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, अगर ये आप कर लोगे तो आपके 25 marks जो है पक्के हो जाएंगे। पूरे 25 नंबर तो नहीं आएंगे क्योंकि वहाँ पे डिडक्शन होता है कुछ ना कुछ, बट एक डिसेंट स्कोर आपको ज़रूर मिलेगा। इसके साथ ही in the in the end of the video I will discuss Indian Forest Service 2022 के अंदर जो क्वेश्चन आए थे वो आपको विद कॉन्सेप्ट क्लैरिटी वो सारे डिस्कस किए जाएंगे। और एक आपके लिए होमवर्क रहेगा, मुझे ये बताना है जो इंडियन फॉरेस्ट सर्विस 2022 के अंदर जो क्वेश्चन पूछे गए थे, क्या यही कॉन्सेप्ट इसी पैटर्न पे CAPF exam के अंदर आते हैं या नहीं आते हैं। This would be your homework. बस बस मुझे इस, इतना आपसे जानना है, क्योंकि अगर आप इतना मुझे कमेंट करके बता दोगे तो हमें ये लगेगा we are on a right track. अब हम फटाफट से ये देख लेते हैं क्या सोर्स आपको रखना चाहिए English Grammar के लिए। बहुत अच्छी बुक है एसपी बख्शी, ये ऑब्जेक्टिव जनरल इंग्लिश, आप इसको यूज़ कर सकते हो, डिफेंस एग्जाम के लिए भी इंपॉर्टेंट है और आप इसको CAPF exam के लिए भी यूज़ कर सकते हो। एरर बहुत कम है इस बुक के अंदर, बहुत ही कम एरर हैं और रेलिवेंट इस चीज़ें दी हुई हैं जो आपके एग्जाम के लिए बिल्कुल ही यूजफुल रहेंगी। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ जो रहेगी इसके अंदर वो है प्रैक्टिस सेट। प्रैक्टिस सेट आपको कहाँ से करना है? प्रैक्टिस सेट की अगर मैं बात करूं तो आप यूपीएससी दो ऐसे एग्जाम कंडक्ट कराता है, civil service plus Indian forest service, दोनों के अंदर कंपलसरी इंग्लिश होती है। कंपलसरी इंग्लिश के अंदर आपके ग्रामेटिकल कॉन्सेप्ट जो है, ग्रामर के कॉन्सेप्ट जो हैं वो पूछे जाते हैं और वो सेम कॉन्सेप्ट होते हैं जो आपके CAPF exam के अंदर भी आते हैं। तो मैं ये आपको कहूँगा आप इसको फॉलो कर सकते हो, बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। और इस वीडियो में मैं अब आपको 2022 के अंदर जो इंडियन फॉरेस्ट सर्विस के अंदर जो English Grammar के जो कॉन्सेप्ट पूछे गए थे मैं आपको अब उनको एक्सप्लेन करूंगा। तो आप मुझे बताना क्या आपकी समझ में आया, नहीं आया, और क्या ये CAPF की CAPF exam के अंदर जो English Grammar पूछी जाती है क्या उससे मैच कर रहे हैं कॉन्सेप्ट या नहीं कर रहे हैं। मुझे प्लीज़ आप ये वीडियो के अंदर ज़रूर बताना। तो पहला हम क्वेश्चन देखते हैं, rewrite the following sentences after correcting the grammatical errors in each. जब भी आपको कोई भी ग्रामर का रूल मैं आपको बता दूं, थंब रूल बता दूं, आपको लेफ्ट टू राइट पूरा स्टेटमेंट क्या करनी पड़ती है, एनालाइज करनी पड़ती है। आपको कोई भी एरर फाइंड आउट करना पड़ता है तो आप लेफ्ट टू राइट उसको क्या करोगे, एनालाइज करोगे। अब ध्यान से देखो, स्टेटमेंट हम पढ़ते हैं, we arrived at a decision after discussing about all the aspects. अब वी क्या है यहाँ पे, सब्जेक्ट, अराइव्ड क्या है, वर्ब है, वर्ब की सेकंड फॉर्म है, इससे हमें टेंस का पता लग गया जो कि पास्ट इंडेफिनिट टेंस है। एट है हमारे यहाँ पे प्रीपोजिशन, ए हो गया डिटर्मिनर, डिसीजन हो गया उसका नाउन हो गया, नाउन के लिए ए यूज किया गया है डिटर्मिनर।
उसके बाद आफ्टर क्या है, प्रेपोजिशन, डिस्कसिंग क्या है, वर्ब जो कि जेरंड फॉर्म में यूज की गई है। उसके बाद अबाउट होगी दोबारा से प्रेपोजिशन, और प्रेपोजिशन के बाद ऑल द एस्पेक्ट जो है ये क्या हो गया, ऑब्जेक्ट किसका, अबाउट प्रेपोजिशन का। लेकिन जो डिस्कस वर्ब होती है वो एक ट्रांजिटिव वर्ब होती है, उसके बाद आपको डायरेक्ट ऑब्जेक्ट लिखना पड़ता है। लेकिन यहाँ पे जब डिस्कस वर्ब को आप देखोगे, ये इसके बाद क्या लिखा गया है, अबाउट प्रेपोजिशन, और ये all the aspect about preposition का ऑब्जेक्ट बन गया। तो इस हिसाब से हमें क्या करना पड़ेगा, अबाउट को ड्रॉप करना पड़ेगा और direct all the aspect discuss verb का क्या बन जाएगा, ऑब्जेक्ट बन जाएगा। तो हमारा सेंटेंस करेक्ट हो जाएगा। और आफ्टर डिस्कसिंग का मतलब होता है डिस्कस अबाउट समथिंग और समवन, तो इस हिसाब से आपको डायरेक्ट ऑब्जेक्ट इसमें देने की जरूरत है। And your answer would be we arrived at a decision after discussing all the aspects. Okay, next देखते हैं, next concept is the flood victims were provided shelter. ध्यान से देखो, द क्या है, डेफिनेट आर्टिकल है, मतलब फ्लड विक्टिम डेफिनेट है। उसके बाद वर प्रोवाइडेड, ध्यान से देखो ये दोबारा से पैसिव फॉर्म है, टेंस यहाँ पे देखिए वर यूज हुआ तो इसका मतलब ये क्या है, पास्ट इनडेफिनेट टेंस है। उसके बाद शेल्टर क्या है, ऑब्जेक्ट हो गया। लेकिन यहाँ पे आप देखोगे जब ये वर्ब पैसिव फॉर्म के अंदर है तो शेल्टर जो ऑब्जेक्ट है वो डायरेक्ट आप उस वर्ब के बाद नहीं लिख सकते, आपको कोई ना कोई प्रेपोजिशन देनी पड़ेगी। यहाँ पे हम विद प्रेपोजिशन का यूज कर लेंगे, the flood victims were provided with shelter. ये हो गया आपका करेक्ट सेंटेंस, क्योंकि प्रोवाइड जो है यहाँ पे एक ट्रांजिटिव वर्ब है, provide is a transitive verb. और मजे की बात ये है, मैं आपको बता दूँ, ट्रांजिटिव वर्ब का ही पैसिव फॉर्म बनता है, ठीक है, ट्रांजिटिव वर्ब का ही पैसिव सेंटेंस बना सकते हो। अगर इनट्रांजिटिव वर्ब है, मतलब कहने का ये मतलब है, इनट्रांजिटिव वर्ब क्या होती है, जिसके बाद आप कोई ऑब्जेक्ट नहीं लिख सकते। ट्रांजिटिव वर्ब होती है जिसके बाद कोई ऑब्जेक्ट आप लिख सकते हो। अब यहाँ पे जो प्रोवाइड वर्ब थी ये ट्रांजिटिव वर्ब है, उसके बाद आपको ऑब्जेक्ट लिखना पड़ता है, लेकिन ये प्रोवाइड वर्ब आपकी पैसिव फॉर्म के अंदर है, इसके बाद आप डायरेक्ट ऑब्जेक्ट नहीं लिख सकते, एक प्रेपोजिशन की हेल्प से आपको लिखना पड़ेगा। Next is we have built this house twenty years ago. We क्या है, सब्जेक्ट, हैव बिल्ट क्या हो गया आपका, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस, ये टेंस हो गया, ठीक है। वी के हिसाब से हमने हैव यूज कर लिया और टेंस हो गया हमारा प्रेजेंट परफेक्ट। दिस क्या हो गया, अगेन डिटर्मिनर, हाउस हो गया उसका ऑब्जेक्ट। उसके बाद twenty years ago, twenty years ago, twenty years क्या है, एक ड्यूरेशन है, अगो क्या है, पॉइंट ऑफ टाइम। अब जब आपको पॉइंट ऑफ टाइम पास्ट का दिया हुआ है तो आपने टेंस प्रेजेंट का कैसे यूज कर लिया, समझे। तो ट्वेंटी ईयर्स अगो ये आपका पास्ट का टाइम है, तो आपको यहाँ पे टेंस भी क्या यूज करना पड़ेगा, पास्ट का यूज करना पड़ेगा। तो time defines the tense, time he define करता है टेंस को, ना कि टेंस टाइम को डिफाइन करता है। तो यहाँ पे टाइम आपका पास्ट है, तो यहाँ पे आपको इसकी करेक्शन करनी पड़ेगी। Your answer would be we built this house twenty years ago. दो केस और बता देता हूँ आपके एग्जाम के अंदर हमेशा पूछे जाते हैं। एक केस है जब आपको सेंटेंस के अंदर फोर मिले और दूसरा सिंस मिले। फोर जब एज अ प्रेपोजिशन यूज करते हैं, देखो फोर आपका कंजंक्शन भी होता है, प्रेपोजिशन भी होता है, लेकिन जब for as a preposition use होता है तो वो ड्यूरेशन को डिफाइन करता है। जैसे she has lived here for twenty years, यहाँ पे फॉर जो है प्रपोजिशन है, उसके साथ ड्यूरेशन लिखी हुई है। अब इसके साथ जब सिंस यूज़ होता है किसी सेंटेंस के अंदर, सिंस होता है पॉइंट ऑफ टाइम के लिए। अब यहाँ पे 1980 देखोगे, ये 1980 पॉइंट ऑफ टाइम मेंशन है और सिंस के साथ जो भी पॉइंट ऑफ टाइम यूज़ होता है वो हमेशा पास्ट में आपको मिलेगा, राइट। उसके साथ दोनों में क्या यूज़ हुआ है, past, sorry present perfect tense. दोनों स्टेटमेंट के अंदर प्रेजेंट परफेक्ट टेंस यूज़ हुआ है। जब दोनों के अंदर प्रेजेंट परफेक्ट टेंस यूज़ हुआ है तो कहने का मतलब है एक जो एक्शन था वो किसी पॉइंट ऑफ टाइम से शुरू हुआ। सपोज यहाँ पे सिंस वाला केस हम लेते हैं, जब since 1980, suppose this is a time in 1980, यहाँ से कोई एक्शन शुरू हुआ है, आज है 2023, 2023 तक वो लेडी यहाँ पे रह रही है, she has lived here since 1980s। तो 1980 से 2023 तक जो एक्शन था वो कंप्लीट हो चुका है। अगर वो लेडी यहाँ से अभी, अगर आपको पता है 2023 के बाद भी वो यहीं रहने वाली है, तो आप इसको क्या बना सकते हो, she has been living here since 1980, ठीक है। 2023 तक वो एक्शन कंप्लीट हो गया था, लेकिन 2023 से आगे वो जो एक्शन है वो अभी कंटिन्यूस फॉर्म में है, तो आप उसको continuous present perfect continuous tense के अंदर भी लिख सकते हो। यहाँ पे भी आप ये काम कर सकते हो, she has been living here for 20 years, वो 20 साल से यहाँ रह रही है लेकिन अब भी रह रही है, तो मतलब वो एक्शन जो है अभी भी कंटिन्यूस है। वहाँ पे आप दोनों ही जो टेंस होंगे, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस और प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस टेंस, दोनों ही इस दोनों केसेस के अंदर क्या है, वैलिड है। ओके, नेक्स्ट देखते हैं, she stays in the campus. She हो गया हमारा सब्जेक्ट, स्टेज हो गया हमारी वर्ब, और सब्जेक्ट और वर्ब का एग्रीमेंट हो रहा है। शी हमारा सिंगुलर सब्जेक्ट है, उस हिसाब से हमने सिंगुलर वर्ब यूज़ कर ली है। उसके साथ इन प्रपोजिशन हो गया, दा क्या हो गया हमारा ऑब्जेक्ट हो गया इन प्रपोजिशन का। अब यहाँ पे प्रॉब्लम है इन प्रपोजिशन के अंदर, द कैंपस है, इसमें तो कोई दिक्कत है नहीं, ये तो हमारा डायरेक्टली क्या हो गया डेफिनेट है, द कैंपस, द हमने डेफिनेट आर्टिकल यूज़ किया है कैंपस के लिए। प्रॉब्लम क्या है, in campus, on campus, at campus, इसमें से कौन सी चीज़ आनी चाहिए। इन कैंपस जो आज के टाइम पे यूज़ नहीं होती है, इन कैंपस जो आर्केइक मतलब पहले के टाइम में यूज़ होती थी। इन प्रपोजिशन का इन जनरल मतलब होता है जैसे इनसाइड ऑफ समथिंग, जैसे the boy, the ball lies in the box, मतलब एक बॉक्स है, वो एक कंटेनर है और वो एनक्लोज्ड है ऊपर से, तो बॉल जो है उसके अंदर लाई कर रही है। लेकिन कैंपस ऐसा नहीं है, कैंपस ऊपर से एनक्लोज नहीं है। जब हमें किसी की पोजीशन ऐसे इन जनरल बतानी होती है तो वहाँ पे आप ऑन का यूज़ करते हो। Now the on preposition is used to refer to things that are on top of other things. यहाँ पे you use the on preposition for on campus as a way to signal that someone or something is on the campus itself and there is no better way to indicate that fact. At campus कब यूज़ करते हो? सपोज कीजिए आप यूनिवर्सिटी जा रहे हो, आप हो और आपका फ्रेंड है, आपका फ्रेंड आपको कॉल करता है कि कहाँ हो आप, and you left your home and you are about to reach the university campus. तो आप बिल्कुल ही कैंपस के बाहर आके खड़े हो और एंटर ही कर रहे होते हो और अपने फ्रेंड को बोलते हो I reached at the campus. मतलब अगर आपका कैंपस एज ए डेस्टिनेशन है, ठीक है, किसी जर्नी का डेस्टिनेशन है, तब आप वहाँ पे एट यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो सभी कॉन्टेक्स्ट का खेल है, ग्रामर के अंदर कोई फिक्स रूल नहीं होता, कॉन्टेक्स्ट भी मैटर करता है। नेक्स्ट देखते हैं, Let's go for a walk, इसके बाद एक क्वेश्चन टैग दिया गया है डू वी। अब लेट्स का मतलब होता है, लेट्स एक कॉन्ट्रैक्टेड फॉर्म है जिसको हम एक्सपेंड करेंगे, वो है लेट अस। यहाँ पे अस क्या हो गया हमारा, ये हमारा सब्जेक्ट हो गया, ठीक है। अब अस के हिसाब से हमें क्या प्रोनाउन यूज करना पड़ेगा, किसके अंदर, क्वेश्चन टैग के अंदर वी हम यूज करेंगे। लेकिन एट द सेम टाइम जब भी हमें सब्जेक्ट के अंदर, इफ द स्टेटमेंट के अंदर सब्जेक्ट मिले हमें लेट्स, तो वहां पे क्वेश्चन टैग हमें शैल वी यूज करना चाहिए। एक इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, ठीक है। इररिस्पेक्टिव आपकी जो स्टेटमेंट है वो अफर्मेटिव है या नेगेटिव है, आप जो है क्वेश्चन टैग यहाँ पे पॉजिटिव ही देंगे, समझे। Whenever we use let's in a question tag, we shall use shall we regardless of whether let's is affirmative or a negative. समझे, आपको वहां पे पॉजिटिव क्वेश्चन टैग ही यूज करना पड़ेगा। Okay, so your answer would be let's go for a walk, shall we your would be your answer. Okay, next देखते हैं। Have you read each of the following instructions? Instruction है, इंस्ट्रक्शन नहीं है, क्वेश्चन मार्क दिया हुआ है, ठीक है, क्योंकि यू से पहले क्या यूज किया गया है, ऑक्सिलरी वर्ब को यूज किया गया है। उसके बाद रीड जो है आपकी मेन वर्ब होगी। ईच डिटर्मिनर का यूज किया गया है। ऑफ क्या है, प्रेपोजिशन है। द फॉलोइंग इंस्ट्रक्शन प्रेपोजिशन का क्या है, ऑब्जेक्ट है। ये सब चीज़ें ठीक है यहाँ तक, लेकिन ईच जो है, ईच और एवरी में थोड़ा सा मैं आपको कॉन्सेप्ट बता देता हूँ। Each and every, each and every both are determiner, ठीक है, दोनों ही डिटर्मिनर है। ईच क्या है, प्रोनाउन भी होता है, ठीक है, इवन प्रोनाउन नहीं होता। ईच क्या है आपका, डिस्ट्रीब्यूटिव सेंस क्रिएट करता है, ठीक है, एवरी भी डिस्ट्रीब्यूशन, डिस्ट्रीब्यूशन को दिखाता है। लेकिन ये डिस्ट्रीब्यूशन वाला मैं आपको कॉन्सेप्ट बता दूं थोड़ा सा, डिस्ट्रीब्यूशन वाला थोड़ा सा कॉन्सेप्ट आपको एक्सप्लेन करने की ज़रूरत है। मतलब each and every both determiner पूरे मतलब डिस्ट्रीब्यूशन दिखाते हैं, पूरी क्लास को रिप्रेजेंट करते हैं with the help of one particular individual. जैसे each boy, each boy of this class is intelligent, ठीक है, सपोज ये example, each boy of this class is intelligent, कहने का मतलब है क्लास है उसके अंदर गर्ल्स एंड बॉयज हैं, बीस बॉय हैं उसके अंदर। तो हमने क्या किया, वो बीस के बीस बच्चे जो हैं लड़के उसमें होशियार है, तो हम कह रहे हैं ईच बॉय, यहाँ पे हमने एक इंडिविजुअल बॉयज नहीं बोला, हमने ईच बॉय बोला है। Each boy of this class is intelligent, तो हमने एक इंडिविजुअल की मदद से पूरे ग्रुप को क्या कर दिया है, रिप्रेजेंट कर दिया है। ये क्या काम करता है, each and every, each and every determiner. लेकिन एवरी किस केस में यूज करते हैं, एवरी उस केस में यूज करते हैं जहां पे हमें क्लास डिफाइंड ना हो, हमें नहीं पता कितने नंबर ऑफ इंडिविजुअल हैं। अगर हमें डिफाइंड है इतने नंबर ऑफ इंडिविजुअल हैं, ठीक है, तो वहाँ पे हम ईच का यूज़ करेंगे डेफिनेट क्लास के लिए। अगर हमें नहीं पता कि कितने नंबर ऑफ इंडिविजुअल हैं, वहाँ पे हम एवरी भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। और साथ में ही ईच जो है अफर्मेटिव एक्शंस के लिए यूज़ होता है, एवरी जो है आपका नेगेटिव या फिर इंटेरोगेटिव सेंटेंस के लिए यूज़ होता है, राइट। अब इस केस में हम देखते हैं यहाँ पे एवरी यूज़ नहीं होगा, मैं आपको ईच और एवरी का सिर्फ डिफरेंस बता रहा था। यहाँ पे ईच देखोगे आप, ईच को आपको रिप्लेस करना होगा एनी से, ठीक है। आप ईच को रिप्लेस करोगे एनी से। एनी जो है आपका नेगेटिव और इंटेरोगेटिव सेंटेंस में यूज होता है। So your answer would be, answer would be have you read e any of the following instruction, क्योंकि एनी जो है जनरली यूज किया जाता है इंटेरोगेटिव और नेगेटिव सेंटेंस के मत के, आ, आ, के रिस्पेक्ट में। नेक्स्ट देखते हैं, do you know where are you going, again it's a interrogative sentence. क्यों? क्योंकि ये आपका क्या है, सब्जेक्ट। सब्जेक्ट से पहले क्या यूज किया गया है, डू मतलब ऑक्सिलरी वर्ब, नो क्या है आपकी मेन वर्ब है, राइट। और ध्यान से देखना ये क्या है आपका, this is your main clause, main clause और this is your subordinate clause. तो ये आपकी वेयर आर यू गोइंग क्या है आपकी सबऑर्डिनेट क्लोज है। और इससे पहले जो आप देखोगे, इससे पहले ध्यान से देखना, इससे पहले आप देखोगे do you know where are you going, so do you know main clause है, वेयर आर यू गोइंग आपकी सबऑर्डिनेट क्लोज है। जब आपकी मेन क्लोज इंटरोगेटिव फॉर्म में है, you can not, you can not write subordinate clause in interrogative form, ठीक है। तो आपको असर्टिव फॉर्म में इसको लिखना पड़ेगा। ध्यान से देखो असर्टिव फॉर्म इंटरोगेटिव फॉर्म क्या होती है। इंटरोगेटिव आपको मैं बता दूं, interrogative, interrogative form, please pay attention. Interrogative form के अंदर ऑक्सिलरी वर्ब बोलो या फिर हेल्पिंग वर्ब बोलो, आपके सब्जेक्ट से पहले आती है, फिर आप क्या लिखते हो main verb, then you will write object, अगर ऑब्जेक्ट है तो। लेकिन यहाँ पे अगर मैं आप, आपसे बात करूँ इंटरोगेटिव फॉर्म के अलावा, यहाँ पे अगर assertive form, assertive form, so assertive form में क्या होता है, आप सब्जेक्ट पहले लिखते हो, फिर आपकी हेल्पिंग वर्ब लिखते हो अगर है तो, उसके बाद आप लिखते हो main verb, then you will write object अगर ऑब्जेक्ट है तो, ठीक है। तो this is assertive form, this is interrogative form. And मैंने आपको बताया अगर आपकी मेन क्लोज जो है, मेन क्लोज अगर आपकी किसके अंदर है, इंटरोगेटिव फॉर्म के अंदर है, सबऑर्डिनेट क्लोज आप इंटरोगेटिव फॉर्म के अंदर लिख ही नहीं सकते, right. So your answer would be, आप इसको असर्टिव बनाना पड़ेगा, आपको क्या करना पड़ेगा, आर जो है यू के बाद लिखना पड़ेगा, वो असर्टिव हो जाएगी automatically. Do you know where are you going, your answer would be do you know where you are going, right. Do you know where you are going. Next is every girl must submit their identity card. दोबारा से वो वाला एग्जाम्पल आ गया। देखिए मैंने आपको बोला था एवरी कहाँ पे यूज़ होता है और ईच कहाँ पे यूज़ होता है। वैसे ईच और एवरी दोनों डिटर्मिनर है, लेकिन ईच जो है प्रोनाउन भी है। लेकिन एवरी और ईच के बीच में एक बहुत बड़ा मेजर डिफरेंस ये है, एवरी वहाँ पे यूज़ होता है अगर आपको पता है कि जो पर्टिकुलर क्लास है जिसको रिप्रेजेंट किया जा रहा है वो डेफिनेट है, हमें पता है कितने लोग हैं। लेकिन अगर आपको नहीं पता कितने लोग हैं, डिफाइंड नहीं है, तो वहाँ पे आप एवरी का यूज़ करोगे। तो इस केस में यही है, हमें नहीं पता कितनी गर्ल हैं। Every girl must submit their identity card.
अब देखिए मैंने आपको बताया था ईच एंड एवरी जो है एक पर्टिकुलर इंडिविजुअल की हेल्प से पूरी क्लास को रेफर करता है। यहाँ पे आप देखिए जो इंडिविजुअल है सिंगुलर है, तो आपने यहाँ पे प्लूरल प्रोनाउन कैसे यूज़ कर लिया है? ये प्लूरल पॉजेसिव प्रोनाउन है, ये गलत है क्योंकि यहाँ पे सब्जेक्ट जो है सिंगुलर है, तो यहाँ पे आपको सिंगुलर प्रोनाउन ही यूज़ करना पड़ेगा, पॉजेसिव प्रोनाउन, जहाँ पे आप लिखोगे यहाँ पे देयर को रिप्लेस करके हर लिखोगे, so answer would be her. Next is the students bag were lost. ये इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। द जो है डेफिनेट, मतलब वो जो बैग है डेफिनेट है, हमें पता है कौन से बैग है। स्टूडेंट्स बैग अपोस्ट्रोफी एस लगा के इसका रिलेशनशिप बैग के साथ बनाने की कोशिश कर रहा है स्टूडेंट का। ओके, अब वर लॉस्ट जो है पैसिव फॉर्म में दिख रही है क्योंकि बी की फॉर्म के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज की गई है, ठीक है, ये बात भी ठीक है, पैसिव फॉर्म हो गया। लेकिन पैसिव फॉर्म जब भी हम लिखते हैं तो उसका कहने का मतलब होता है उसमें कोई ना कोई डूअर होता है। अब इसका कॉन्टेक्स्ट देखिए आप, जब भी मैं आपको बोलता हूँ ग्रामर जो है उसके अंदर कॉन्टेक्स्ट भी आपको देखना पड़ेगा। हमेशा सिर्फ रूल रटने से, क्रैम करने से, ट्रांसलेशन करने से चीज़ें समझ में नहीं आएंगी, आपको उसका ग्रामेटिकल एक तो एरर ढूंढना पड़ेगा, दूसरा कॉन्टेक्स्ट क्या है। कॉन्टेक्स्ट यहाँ पे देखिए, स्टूडेंट्स बैग वर लॉस्ट, मतलब किसी ने गुम कर दिए हैं, लेकिन किसी ने गुम नहीं किए हैं। यहाँ पे जो सेंस है वर लॉस्ट, उससे मिसप्लेस हो गए हैं, वो खुद ब खुद गुम हो गए, राइट। उसको अब याद नहीं कहाँ पे हैं वो। This is the meaning required in this particular sentence, right. The students bag were lost, तो ये जो पैसिव फॉर्म है ये गलत है। जब आपको मीनिंग ये वाला कन्वे करना पड़ता है, the students bag, the students bag basically lost, हमें नहीं पता स्टूडेंट के जो बैग हैं वो गुम हो गए हैं। अगर ये वाला मीनिंग आपको कन्वे करना होता तो आप गेट की फॉर्म के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज़ करते हो, और ये वर्ब की थर्ड फॉर्म जो है ये वर्ब नहीं होती, एक एडजेक्टिव होता है जो कि पास्ट पार्टिसिपल होता है। पास्ट पार्टिसिपल वर्ब की एक ऐसी थर्ड फॉर्म होती है जो कि बिहेव करती है एज एन एडजेक्टिव, और वो जो एडजेक्टिव है स्टेट दिखाएगा किसकी, सब्जेक्ट की। यहाँ पे सब्जेक्ट देखोगे बैग्स है, राइट, द स्टूडेंट्स बैग, ये सब्जेक्ट हो गया, और जो लॉस्ट है ये क्या है, वर्ब की third form, behave as a past, this past participle as an adjective, जो कि बैग की स्टेट दिखाएगा। स्टेट क्या है उसकी, लॉस्ट, गुम हो गए। So your answer would be, answer would be the students bags got lost. तो गोट वर्ब का आप यूज करोगे यहाँ पे। गेट मैंने क्यों नहीं लिखा, क्योंकि यहाँ पे पास्ट इंडेफिनिट टेंस है, तो इस हिसाब से गेट की सेकंड फॉर्म आएगी गोट, गोट लॉस्ट। तो कहने का मतलब है समथिंग इज लॉस्ट और get lost, you can not find it, then you need to use the got verb with it, right. Next is I will reach to your office at five P M. देखिए आई सब्जेक्ट हो गया, विल क्या हो गया इसमें, यहाँ पे आपको मोडाल यूज़ किया गया है और ये फ्यूचर टेंस को क्या कर रहा है, रिप्रेजेंट कर रहा है। उसके बाद रीच जो है बेस की, वर्ब की बेस फॉर्म यूज़ की गई है। उसके बाद टू प्रपोजिशन है, योर क्या है आपका दोबारा से एक डिटर्मिनर है। उसके बाद ऑफिस आपने लिखा है जो कि डायरेक्ट ऑब्जेक्ट है, किसका, वैसे तो ये टू प्रेपोजिशन का पूरा ऑब्जेक्ट है योर ऑफिस, लेकिन रीच वर्ब जो होती है, ध्यान से देखना, reach verb is transitive verb and also intransitive verb. Reach verb जब ट्रांजिटिव वर्ब होती है तो उसका मतलब होता है टू अराइव एट और टू गेट एट अ प्लेस और पर्सन। जब इसका मतलब टू अराइव एट समथिंग, किसी जगह पे आना, तब ये ट्रांजिटिव वर्ब होती है और उसके बाद डायरेक्ट ऑब्जेक्ट आपको लिखना पड़ता है। तो डायरेक्ट ऑब्जेक्ट इसमें क्या होगा, यू, अ, क्या होगा, योर ऑफिस, टू आपको ड्रॉप करना पड़ेगा। I will reach your office at five P M, okay, at five P M, at five P M ये आपने कोई डेडलाइन सेट कर दी है, that is okay. Answer would be I will reach your office at five P M. Next is transformation sentences. बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है भाई, ट्रांसफॉर्मेशन से बहुत सारे क्वेश्चन आपके आते हैं एग्जाम के अंदर। छह कैटेगरी के ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ सेंटेंस आपसे पूछता है यूपीएससी। पहली कैटेगरी अगर मैं बता दूं, पहली कैटेगरी आपसे एक्टिव टू पैसिव पूछेगा या फिर पैसिव टू एक्टिव चेंज करने को बोलेगा। सेकंड कैटेगरी आपसे ट्रांसफॉर्मेशन सेंटेंस के अंदर बोलेगा सिंपल टू कॉम्प्लेक्स या फिर कॉम्प्लेक्स टू सिंपल या फिर कॉम्प्लेक्स टू कंपाउंड या फिर कंपाउंड टू कॉम्प्लेक्स। ओके, उसके बाद थर्ड कैटेगरी होगी आपकी, आपको असर्टिव सेंटेंस को किस में बदलना होगा, इंटेरोगेटिव में या फिर इंटेरोगेटिव को असर्टिव में बदलना होगा। उसके बाद एक और आपको एक और इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट्स आपसे पूछते हैं, एक और इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है, yes, narration, direct to indirect या फिर इनडायरेक्ट टू डायरेक्ट। उसके बाद uh, आपसे पॉजिटिव टू नेगेटिव सेंटेंस भी पूछते हैं, पॉजिटिव सेंटेंस को नेगेटिव सेंटेंस के अंदर भी चेंज करना होता है। तो ये चार पांच तरह की कैटेगरी होती है जिसमें आपको ट्रांसफॉर्मेशन सेंटेंस आपको यूज करने पड़ेंगे, राइट। और ये भी ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ सेंटेंस की छठी कैटेगरी है, राइट, जिसमें आपको बोला जाएगा आपको ये वाला कंजंक्शन ड्रॉप करना है और दूसरे कंजंक्शन की हेल्प से आपको दूसरा सेंटेंस बनाना पड़ेगा। इस केस में आप देखोगे सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो आपको दिमाग में रखनी चाहिए, आपको मार्क्स नहीं मिलते हैं, आप सेंटेंस चेंज करके आ जाते हो, लेकिन आपको जितने मार्क्स मिलने चाहिए थे आप नहीं वहाँ पे गेन कर पाते। रीज़न बीइंग आप उसका मीनिंग चेंज कर देते हो। During this transformation sentence you can only change the grammatical part, you can only change the grammar, but you can not change the meaning of the sentence. ठीक है, तो यही आपको याद रखना है, only change the grammatical form without changing the meaning of the sentence. Now see, आपको एक बात बोली गई है, आप सामने एक क्वेश्चन है, he is too weak to walk. अब यहाँ पे टू जो है एडवर्ब है, टू वॉक क्या है, इन्फिनेटिव है। ओके, अब ये टू वीक जो एडवर्ब है ये वीक एडजेक्टिव के लिए यूज हुआ है, दैट इज ओके। अब टू वॉक जो है एक इन्फिनेटिव है, इन्फिनेटिव का मतलब होता है टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। एक होता है बेयर इन्फिनेटिव, बेयर इन्फिनेटिव में क्या होता है, सिर्फ वर्ब की बेस फॉर्म यूज की जाती है, वर्ब की बेस फॉर्म, उसको बेयर इन्फिनेटिव बोलते थे, उसके साथ टू प्रेपोजिशन यूज नहीं होती। लेकिन दोनों ही केस में आपको बताया दोनों ही वर्ब हैं, दोनों ही वर्ब हैं तो कोई सब्जेक्ट जरूर होगा। अब वॉक जो वर्ब है इसका सब्जेक्ट क्या है, ही।
ठीक है, वॉक वर्ब का सब्जेक्ट है ही, हमें इतना तो पता चल गया, क्योंकि बिना किसी सब्जेक्ट के कोई वर्ब नहीं लिख सकते आप। You can not write verb without any subject, but you can write a subject without any verb. Okay, तो ये जो वर्ब है इसके लिए कोई ना कोई सब्जेक्ट है, वो है ही। अच्छा, तो आपको डायरेक्शन दी गई है rewrite using so that instead of to और टू। आपको सो और दैट का यूज़ करना पड़ता है इंस्टेड ऑफ टू और टू। तो आप क्या है, इस टू और इस टू को ड्रॉप करेंगे, यहाँ पे सो और दैट कोरिलेटिव कंजंक्शन है उसका यूज़ करोगे। सो क्या है, basically so is an adverb, that is a conjunction. ठीक है, दैट कंजंक्शन ऑफ कंपैरिजन है, that is a conjunction of comparison. ये सारी चीज़ें मैं जो आपको बोल रहा हूँ आप इसके नोट्स बनाएँ। ठीक है, अगर मैं ये चीज़ें यहाँ पे लिखने लग गया तो एक घंटे से ज़्यादा लेक्चर जाएगा और यूट्यूब के लिए भी सही नहीं है, और आप लोग भी जो है मुझे लगता है you will lose the interest, और मुझे लगता है कि लोग कम देखेंगे वीडियो, तो I will try to dictate all things in a verbal way. तो जो भी पढ़ने वाला बच्चा है वो यहाँ पे नोट्स बना सकता है दोबारा से वीडियो को स्टार्ट करके। He is too weak to walk, जहाँ पे अगर हम इसको रिप्लेस करेंगे तो आप क्या लिखोगे, ही इज़ सो वीक, उसके बाद दैट कंजंक्शन लिखेंगे, that conjunction is a conjunction of comparison, he is so weak that he can not walk. Okay, meaning is same, meaning is same, only grammatical form change की गई है, मीनिंग सेम है, he is so weak that he can not change, या सॉरी ही कैन नॉट वॉक। अब यहाँ पे जो वॉक वॉक थी इसको मैंने सब्जेक्ट दे दिया ही, क्योंकि इसका सब्जेक्ट ही ही था। So answer would be he so weak that he can not walk. एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आपके सामने दोबारा से लेके आता हूँ, हालांकि आपके एग्जाम के अंदर अभी तक ये नहीं पूछा गया है, लेकिन ये इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट कैसे है, अगर आपके सामने ऐसा कुछ क्वेश्चन आ जाए, it is never too late to mend. It जो है यहाँ पे इम्पर्सनल प्रोनाउन है, किसी आदमी के बारे में ये नहीं बताता, ठीक है, इम्पर्सनल प्रोनाउन है। Okay, it is talking about basically non human, non living things. लेकिन यहाँ पे आप वर्ब देखिए मेंड, इस अन, इस सेंटेंस के अंदर जो कॉन्टेक्स्ट है और जो मीनिंग है वो है लोगों के बारे में। It is never too late for the people to mend, अपने आप को चेंज करना कभी भी लेट नहीं होता, लोग कभी भी अपने आप को चेंज कर सकते हैं। This is the meaning, right. तो ये जो मेंड है ये इट के लिए यूज़ नहीं हुआ है, ये जो मेंड है ये बेसिक लोगों के लिए यूज़ हुआ है, पीपल, राइट। तो यहाँ पे आप क्या करोगे, इट जो है इस पर्सनल, इम्पर्सनल प्रोनाउन का आप ड्रॉप करके यहाँ पे बेसिकली वन का यूज़ कर सकते हो या फिर पीपल का यूज़ कर सकते हो। यहाँ पे आप लिखोगे it is never so late that one can not mend और people can not mend, both are correct. One जो है यूनिवर्सल प्रोनाउन होता है, one is a universal pronoun, कहीं पे भी फिट हो जाता है, समझ गए। Okay, next is if you study well you will pass, rewrite using unless. आपको अनलेस के साथ क्या करना पड़ेगा, दोबारा से रीराइट करना पड़ेगा सेंटेंस को, ठीक है। सो, uh, अनलेस के साथ जब भी आप रीराइट करते हो, ध्यान से देखना, अनलेस के साथ you can not write a negative clause, समझे। अनलेस कंजंक्शन के साथ आप कोई भी नेगेटिव क्लोज नहीं लिखोगे, because unless itself, uh, connotes a negative meaning, ठीक है। तो यहाँ पे आपको क्या करना होगा, unless you study well, unless you study well you will, you will और can not pass this exam. तो आपके पास ऑप्शन है, आपके पास ऑप्शन क्या है, या तो आप विल यूज़ कीजिए या फिर कैन यूज़ कीजिए। Will be would be more right, क्योंकि यहाँ पे विल आपको दिखाया हुआ है, फ्यूचर टेंस का रेफरेंस है, तो यहाँ पे आप विल भी यूज़ कर सकते हो, कैन भी यूज़ कर सकते हो। और यहाँ पे अनलेस के साथ मैंने कोई नेगेटिव चीज़ नहीं यूज़ की। काफ़ी टाइम मैं देखता हूँ लोग यहाँ पे unless you study well, unless you don't study well लिख देते हैं, जो कि गलत है। अनलेस ऑटोमेटिकली क्या है कि नेगेटिव कॉनोटेशन है, नेगेटिव मीनिंग्स के साथ अटैच्ड है, और आपको पता है नेगेटिव नेगेटिव दो पॉजिटिव मीनिंग बन जाते हैं, तो वो गलत हो जाएगा। Unless you study well you can not pass this exam. Next is he says I am sorry. देखिए आप इस, आपको डायरेक्शन दी गई, आपको इनडायरेक्ट स्पीच के अंदर चेंज करना है। He says I am sorry. अब ही सेज क्या है, ये आपकी रिपोर्टेड वर्ब है। ध्यान से देखना, दो चीज़ें आपके दिमाग में बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर होनी चाहिए। दोबारा बोल रहा हूँ, ध्यान से सुनना। रिपोर्टेड वर्ब, रिपोर्टेड स्पीच, एक कॉन्सेप्ट है। जब आपकी रिपोर्टेड वर्ब जो होती है अगर प्रेजेंट के अंदर है, ठीक है, प्रेजेंट टेंस के अंदर है, you can not do the, we can not do any change in the tense of the reported verb speech, sorry reported speech के अंदर आप कोई चेंज नहीं कर सकते अगर आपकी रिपोर्टेड वर्ड प्रेजेंट टेंस के अंदर है, ठीक है। यही यहाँ पे हो रहा है, प्रेजेंट टेंस के अंदर है, आप इसके, इसका रिपोर्टेड स्पीच का टेंस चेंज नहीं करोगे, बाकी चीज़ें चेंज होंगी, ठीक है। अब हम देखते हैं यहाँ पे प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस है, तो जब आप चेंज करोगे इनडायरेक्ट स्पीच के अंदर तो आपको प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस ही वहाँ पे लिखना पड़ेगा। अब यहाँ पे आप देखिए, जब भी हम इनडायरेक्ट में चेंज करते हैं तो ये कोमा इन्वर्टेड कोमा ड्रॉप हो जाता है और उसकी जगह आप दैट यूज़ करते हो। तो he says that you are sorry, I को चेंज करना होगा आपको यू में। ये एक बहुत बड़ा एक कॉन्सेप्ट है जिसमें हम सब बता दें कि ये प्रोनाउन अगर आपकी रिपोर्टेड स्पीच में होगा तो that pronoun will be change according to the subject of the reported verb और इधर टू द और इधर to the object of the reported verb. उसके लिए पूरा हम ऑनलाइन क्लासरूम, जो हमारी ऑनलाइन क्लासेस चलती हैं उसमें हम डिस्कस करते हैं, because time is very less. तो जल्दी से हम इसको, मैं आपका आंसर बता देता हूँ। He says that you are sorry, answer आएगा इसका he says that you are sorry. Are मैंने यू के अकॉर्डिंग यूज़ किया गया है और आई जो है मैंने चेंज कर दिया यू के अंदर। Next is he writes poem, आपको पैसिव वॉइस के अंदर चेंज करना है। जब भी आप पैसिव वॉइस के अंदर चेंज करते हो तो क्या होता है, आप सब्जेक्ट को क्या कर देते हो, ऑब्जेक्ट बना देते हो और ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट बना देते हो। यही चीज़ इसके अंदर हो रही है। तो पोएम्स आपका सब्जेक्ट बन जाएगा, पोएम्स के अकॉर्डिंग आप क्या यूज़ करोगे, वर्ब, ठीक है। पोएम्स प्लूरल नंबर का हो गया तो आपकी वर्ब भी प्लूरल नंबर की हो जाएगी। ध्यान से देखना, यहाँ पे राइट जो है प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस है, टेंस चेंज नहीं होगा during change in voice, tense will remain the same. Voice change करते वक्त टेंस जो है चेंज मत कर देना, सबसे बड़ी गलती आपके लोगों की यही रहती है। तो poems are written by him.
Next is there is no tree which is not known by its fruit. अब आपको पॉजिटिव सेंटेंस के अंदर क्या करना है, चेंज करना है। This is the second sentence. Third sentence, transformation of sentence का थर्ड वेराइटी, थर्ड केस यूपीएससी ने आपके एग्जाम में पूछा है। पहला ये पॉजिटिव सेंटेंस में चेंज करना, दूसरा ध्यान से देखो एक्टिव टू पैसिव, फोर्थ देखोगे direct to indirect, sorry third है डायरेक्ट टू इनडायरेक्ट, उसके बाद एक और अनलेस, और इसके बाद ये पांच की पांच टाइप जो हैं ये इंडियन फॉरेस्ट सर्विस के अंदर ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ सेंटेंस से आई है। देख लो इंपॉर्टेंस कितनी है, ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ सेंटेंस आपको आनी चाहिए, ठीक है। अब हम देखते हैं पॉजिटिव सेंटेंस के अंदर आपको ये चेंज करना है। पॉजिटिव सेंटेंस के अंदर चेंज करना है, मीनिंग चेंज नहीं होना चाहिए। Again you can not, you can not change the meaning. Positive sentence का मतलब उसमें कुछ नोट आपको नहीं लिखना uh, मिलेगा। Meaning would be negative but sentence can not be negative. Not और नो इन चीज़ों का यूज़ नहीं कर सकते आप, but meaning can be negative. तो इसको अगर आप uh, देखोगे, there is no tree which is known by its fruits. Meaning का मतलब, इसका मीनिंग अगर मैं आपको ड्राइव करूं, ऐसा कोई ट्री नहीं है जो अपने फ्रूट्स के नाम से नहीं जाना जाता हो, तो अपने फ्रूट के नाम से ही जाने जाते हैं, मतलब ट्री। अब यहाँ पे आप देखोगे there is always tree, tree is always known by its fruit, खत्म, ठीक है। This is the best way, tree is always known by its fruit. तो this is the best way through which you can change the sentence. और एनी इम्पॉर्टेंट uh, कोई भी डाउट हो आपका, आप हमें इस नंबर पे मैसेज कर सकते हो या फिर कमेंट कर सकते हो वीडियो के नीचे, वहाँ पे आपके एड्रेस कर दी जाएंगी चीज़ें। कोई ऐसा कंसेप्ट आपको तंग करता हो Paper 2 का, कोई भी concept, précis writing, report writing, argument writing, essay writing, कोई भी चीज़ आपको तंग करती हो, एनी पर्टिकुलर स्टेटमेंट सब्जेक्ट, को, कोई भी स्पेसिफिक सब्जेक्ट हो, आप हमसे जुड़ सकते हो, इस नंबर पे आप कनेक्ट कर सकते हो। And one important thing is, Paper 2 course जो है जल्दी ही लॉन्च होने जा रहा है दिसंबर में, दिसंबर के फर्स्ट वीक में। Paper 2 का कोर्स है, बहुत अच्छी तरह से क्राफ्टेड है, डिजाइंड है। If anybody wants to study, read, कोई भी डाउट है आपका तो आप हमसे जुड़ सकते हो। डिटेल शेड्यूल जो है उसका अभी जारी, जारी हो जाएगा। Thank you.